क्या आप जानते हैं कि ट्रेजरी सचिव ने चेतावनी दी है कि ऑस्ट्रेलिया की आबादी बूढ़ी हो रही है और माइग्रेशन की कमी के परिणामस्वरूप इसकी इकॉनमी कम हो रही है। फेडरल सरकार के सीनियर इकोनॉमिक एडवाइजर के अनुसार, सीमा बंद होने के कारण माइग्रेशन में कमी से इकॉनमी पर बहुत गहरा असर हो रहा है। डिटेल्ड खबर को समझने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें और हाँ, वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। ब्रेन ड्रेन कंसल्टेंट्स की तरफ से हमारे इमिग्रेशन इन्फॉर्मेशन और news channel A to Z immigration updates में आपका हार्दिक स्वागत है। ट्रेजरी सेक्रेटरी स्टीवन केनेडी के अनुसार कोविड 19 प्रॉब्लम्स के कारण ऑस्ट्रेलिया दूसरे एडवांस देशों की तुलना में सबसे बड़े परिवर्तनों में से एक से गुजरा है। उन्होंने पिछले हफ्ते के सरकारी बजट पर चर्चा करने के लिए मंगलवार को सिडनी में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि यह हमें छोटा और डेमोग्राफिकली पुराना बना देगा। पर कैपिटा इवैल्यूएशन किए जाने पर धीमी पॉपुलेशन बढ़ोतरी का मतलब हमेशा कम इकोनॉमिक आउटपुट नहीं होगा। डॉक्टर केनेडी के विचार के अनुसार ऑस्ट्रेलिया के इंटरनेशनल आइसोलेशन की इकोनॉमिक और सोशल कॉस्ट्स पर चर्चा को जोड़ते हैं, जो बजट की इस धारणा से तेज हो गया था कि देश की सीमाएं अगले साल के मिड तक बंद रहेंगी। फिलहाल के अनुमानों के अनुसार नेट फॉरेन माइग्रेशन दशक के मिड तक प्री कोविड लेवल्स तक ठीक हो जाएगा, जिससे ऑस्ट्रेलिया को आउटब्रेक के बाद से खोई हुई जनसंख्या की बढ़ोतरी को फिर से पूरा करने की अनुमति मिलेगी। डॉक्टर केनेडी का मानना है कि ओपन इंटरनेशनल बॉर्डर्स और एक वेल बैलेंस्ड माइग्रेशन स्कीम पर वापस लौटना ऑस्ट्रेलिया के बेस्ट इंटरेस्ट्स में है। उन्होंने कहा कि migrants, particularly skilled working age migrants, लंबे समय में लेबर पार्टिसिपेशन और प्रोडक्टिविटी ग्रोथ के जरिए से ऑस्ट्रेलिया के लिए एक इकोनॉमिक लाभ प्रदान करते हैं। ओपन इंटरनेशनल बॉर्डर्स टूरिज्म और एजुकेशन सर्विसेज जैसे स्पेशलाइज्ड सेक्टर्स के लिए इकोनॉमिक क्षमता भी पैदा करती हैं। साथ ही इलेक्ट्रॉनिकली यात्रा करने और दूसरों के साथ बातचीत करने की क्षमता से ब्रॉडर बेनिफिट्स भी पैदा करती हैं। डॉक्टर केनेडी ने कहा कि महामारी के दौरान सार्वजनिक उधारी में तेज वृद्धि के बावजूद इकोनॉमी के हिस्से के रूप में लोन अभी भी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड से कम था। उन्होंने कहा कि ज़रूरत पड़ने पर फाइनेंशियल पॉलिसी के साथ प्रतिक्रिया करने के लिए अभी भी फाइनेंशियल स्पेस है। इस बीच Labor treasury spokesman Jim Chalmers ने बुधवार को नेशनल प्रेस क्लब को दिए एक भाषण में चेतावनी दी कि एक्सपेंडिचर्स में 100 डॉलर बिलियन एक खोया हुआ अवसर है, जिसके परिणामस्वरूप बिना लाभांश के एक जेनरेशनल डेट होगा। डॉक्टर चामर्स ने स्टेज तीन टैक्स कटौती की भारी लागत पर भी प्रकाश डाला, जो 2024 में शुरू होगा और हाई अर्नर्स के लिए इनकम टैक्स को कम करेगा। डॉक्टर चामर्स के भाषण के अनुसार उनका कहना है कि जो बात मुझे और मेरे सहयोगियों को परेशान करती है, वो यह है कि इस साल का बजट बिना किसी सस्टेनेबल सोशल लाभ या किसी लॉन्ग टर्म इकोनॉमिक लाभ के खर्च हो रहा है।
बेशक, यह उच्च आय वाले लोगों के लिए टैक्स की कटौती में 130 अरब डॉलर के टॉप पर है जो पहले ही बजट में बेक किया जा चुका है। जबकि वो मानते हैं कि एक संकट के लिए इन्वेस्ट और इकोनॉमिक झटके को अब्जॉर्ब करने के लिए उधार लेना आवश्यक है, उन्होंने निवेश पर वापसी के बारे में और लोन के बारे में फेडरल सरकार की पारदर्शिता की कमी की आलोचना की। उनका तर्क है कि लोन का अमाउंट महत्वपूर्ण है, लेकिन एक्सपेंडिचर की क्वालिटी उससे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। कोरोना वायरस पैंडेमिक से उम्मीद से बेहतर रिकवरी के बावजूद मंगलवार को जारी रिजर्व बैंक की मीटिंग के मिनटों से पता चलता है कि बोर्ड को अनुमान है कि जीडीपी प्रकोप से पहले अनुमानित स्तर से नीचे रहेगा, ज़्यादातर पॉपुलेशन ग्रोथ में कमी के कारण। दूसरी ओर, बंद बॉर्डर्स के महत्वपूर्ण इकोनॉमिक परिणाम हो सकते हैं, जैसे कि इन्फ्लेशन कम करना। मई मिनट्स के अनुसार, जो प्री बजट की बातचीत को रिप्रेजेंट करते हैं, बढ़ी हुई चीज़ों की कीमतों, सप्लाई चेन की बाधाओं और फॉरेन एम्प्लॉयज़ के साथ लेबर की कमी को बदलने के लिए एम्प्लॉयर्स की रिस्ट्रिक्टेड कैपेसिटी के कॉम्बिनेशन की वजह से मजदूरी और इन्फ्लेशन में से पहले ज़्यादा तेज़ी से बढ़ोतरी हो सकती है। हालांकि, आरबीआई को उम्मीद है कि अंडरलाइंग इन्फ्लेशन 2021 में 1.5 प्रतिशत और फिर 2023 के मिड तक लगभग 2 प्रतिशत तक बढ़ जाएगी, जो कि 2 प्रतिशत से 3 प्रतिशत की इच्छित सीमा से बाहर है।
हमें उम्मीद है कि आपको हिंदी भाषा में IMMIGRATION रिलेटेड सही जानकारी पहुंचाने की हमारी यह कोशिश आपको पसंद आ रही होगी। कृपया कमेंट्स में अपने सजेशंस और फीडबैक जरूर दें। हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और हाँ, बेल आइकन को अभी दबा दीजिए। अपना कीमती समय देने के लिए एक बार फिर से धन्यवाद। एक अन्य वीडियो के साथ जल्दी ही आपसे दोबारा मुलाकात होगी।